आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Question में हमसे पूछा गया है कि स्पाइक जो स्पाइकलेट्स की इन्फ्लोरेसेंस होती है, ये कॉमनली हमें इनमें से किस फैमिली में मिलेगी? इन्फ्लोरेसेंस की जब हम बात करते हैं, हमें पता है कि जो फ्लावर होता है वो एंजियोस्पर्म्स का रिप्रोडक्टिव यूनिट होता है और ये स्टेम की मॉडिफिकेशन से बनता है, यानी जो शूट की एपिकल मेरिस्टेम होती है वो फ्लोरल मेरिस्टेम में बदल जाती है। और इनफ्लोरेसेंस जो हम टर्म यूज़ करते हैं किसके लिए करते हैं कि जो फ्लावर की एक्सेस है, यानी फ्लोरल एक्सेस जो बनी है, इस एक्सेस पे फ्लावर्स किस तरह से या किस मैनर में अरेंज्ड हैं, इसको हम इन्फ्लोरेसेंस कहते हैं। इन्फ्लोरेसेंस कई तरीके की हो सकती है, जिसमें एक होती है रेसिमस इन्फ्लोरेसेंस। इससे हम क्या समझते हैं कि जो मेन फ्लोरल एक्सेस है वो फ्लावर में टर्मिनेट नहीं करती है, मतलब कि उसके एपेक्स पे या टिप पर कोई फ्लावर नहीं होता है। फ्लावर्स जो होंगे वो लेटरली बियर होंगे और मेन एक्सेस की जो ग्रोथ है वो कंटिन्यू होती है, यानी कंटिन्यूअसली वो ग्रो करता रहता है, इलोंगेट करता रहता है, फ्लावर में वो टर्मिनेट नहीं करता। अब इसी रेसिमस इन्फ्लोरेसेंस में एक टाइप होता है स्पाइकलेट। इसमें हम क्या देखते हैं, स्पाइक जो टर्म है इससे हमारा मतलब होता है कि रेसिमोस इन्फ्लोरेसेंस में हमारे सेसाइल फ्लावर्स हैं। सेसाइल से हम क्या समझेंगे, फ्लावर का जो स्टॉक होता है उसको हम पेडिसल कहते हैं, जो इसको स्टेम से अटैच करता है। तो ये पेडिसल सेसाइल फ्लावर्स में एब्सेंट होता है और इस तरह से ये फ्लावर्स अरेंज रहते हैं कि जो लोअर फ्लावर्स हैं वो ओल्डर होते हैं और अपर फ्लावर्स से वो जल्दी ओपन हो जाते हैं। तो ओल्डर लोअर फ्लावर्स और यंगर अपर फ्लावर्स इस केस में हमें मिलेंगे। और स्पाइकलेट से हम क्या समझते हैं, इस तरह की जो इन्फ्लोरेसेंस होती है उसमें हमें जो मेन एक्सेस होता है इसको रेकिला कहते हैं, इसके ऊपर कई फ्लावर्स ग्रो करते हुए मिलते हैं, यानी जो इन्फ्लोरेसेंस है वो मल्टीपल फ्लावर्स की बनी होगी और इस तरह के जो फ्लावर्स हैं वो रेकिला नाम के मेन स्टॉक से अटैच रहेंगे, जिन्हें हम फ्लोरेट्स का नाम दे सकते हैं या स्पाइकलेट्स कह सकते हैं। तो इस तरह की किस फ्लावर में हमें मेनली इन्फ्लोरेसेंस मिलती है, इसका सबसे कॉमन एग्जाम्पल हमारे पास वीट हो जाता है, यानी अपना ट्राइटिकम एस्टिवम। तो अगर अपने ऑप्शंस को देखें, पहला में दिया है क्रूसिफरी। क्रूसिफरी जो टर्म है ये हम अपनी मस्टर्ड फैमिली या जो ब्रासिकेसी फैमिली है उसके लिए यूज़ करते हैं। इसके बाद पेपिलियोनेशी या फेबेसी हमारी ऐसी फैमिली है जिसमें हमें लेग्यूमिनस प्लांट्स मिलेंगे, यानी पल्सेस के जो प्लांट्स होंगे वो इसमें आ जाएंगे। पोएसी हमारी, जिसको हम ग्रामिनी भी कहते हैं, ग्रास फैमिली है जिसके अंदर जो ग्रासेस होती हैं, इसके अलावा सीरियल्स होते हैं और बैम्बू होते हैं, ये सारे इसमें इंक्लूडेड होते हैं। और फिर सोलानेसी हमारी पटेटो फैमिली हो जाती है। तो हमने देखा कि वीट स्पाइकलेट्स वाले इन्फ्लोरेसेंस का कॉमन एग्जाम्पल है, तो वीट क्योंकि हमारा एक सीरियल है, यानी फ़ूड ग्रेन है तो ये हमारी ग्रास फैमिली में पोएसी के अंदर आ जाएगा। तो हम कहेंगे कि spike of spikelets inflorescence commonly occurs in option C Poaceae और ग्रामिनी या हमारी ग्रास फैमिली।
क्लास सिक्स से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।